दोस्तों, आज तक मैंने आपसे बहुत सारी वीडियोस मारुति सुजुकी fronx के ऊपर शेयर की हैं, जिसमें मैंने आपको न्यूमरस रीजंस बताए हैं। कभी मैंने 10 रीजन बताए हैं, कभी 15 रीजन बताए हैं, बहुत सारी बातें मैंने की हैं fronx के ऊपर। और अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बताई थी, जिसमें मैंने इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स बताई थी, इसके पॉजिटिव, इसके नेगेटिव, सारी कुछ बातें मैंने बताई थी। लगभग आधा घंटे की वो वीडियो थी। बट आज मैं आपको सबसे बड़ा रीजन बताने वाला हूँ इस गाड़ी को कंसिडर करने का। ये मेरा भी रीजन था इस गाड़ी को कंसिडर करने का, और ये आपका भी हो सकता है या बन सकता है अगर आप इस गाड़ी के लिए जाते हो तो। ये जो रीजन मैं आपको बताने वाला हूँ, ये आपको महिंद्रा, टाटा, ह्युंडई किसी कार कंपनी में नहीं देखने को मिलता है। ये इसका एक्सक्लूसिव है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको मारुति की कार में ही देखने को मिलता है। आप इस वक्त अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, मैंने एक छोटी सी वीडियो की क्लिप आपके लिए प्ले की है रिपीट करके, जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पर कि आपको मैंने यहाँ पर दिखाया है ट्रिप टू, थ्री, फोर और फाइव का आप माइलेज का डिटेल्स देखो। ये कंपनी क्लेम करती है इस गाड़ी के साथ में 22.85 का माइलेज, जो कि ये गाड़ी सरपास कर चुकी है 23.8, 23.5 का माइलेज ये दिखा रही है ट्रिप टू और ट्रिप थ्री में। और उसके साथ साथ अगर आप फोर और फाइव को देखोगे तो यहाँ पर 19.1 और 21.1 का माइलेज ये दिखा रही है। अब इससे नेक्स्ट शॉकिंग बात मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि ये जो माइलेज फिगर्स हैं ये हाईवे के नहीं है, ये इस गाड़ी के लोकल के माइलेज फिगर्स हैं। मैंने इस गाड़ी को लोकल में चलाया, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि ये ट्रैफिक में चली है, बहुत ज्यादा डेंस ट्रैफिक में थी, लेकिन मिक्स्ड कंडीशंस में जहां पर कि माइल्ड ट्रैफिक होता है, कम होता है ट्रैफिक, बट ये फिगर्स सारे के सारे लोकल के हैं। और यहाँ पर ये गाड़ी इतना अच्छा माइलेज जो है वो डिलीवर कर पा रही है that I am more than hundred percent satisfied कि यहाँ पर being a petrol car almost ये सीएनजी के लेवल तक का माइलेज जो है यहाँ पर दिखा रही है। अब बात ये भी आती है कि एमआईडी के माइलेज में और रियल टाइम माइलेज में कितना डिफरेंस होता है, तो मैंने उसके ऊपर भी एक वीडियो कवर की थी जिसमें मैंने इसका एक्सक्लूसिवली एक हाईवे माइलेज रिकॉर्ड किया था और मैंने उसको कंपेयर किया था इसके एक्चुअल माइलेज से टैंक टू टैंक वाले मेथड से। तो वहां पर जो डिफरेंस निकल के आया था वो 0.3 या 0.5 के बीच में था। यानी कि अगर मेरी गाड़ी ने मान लिया 20 का माइलेज मेरे को दिखाया एमआईडी में, तो एक्चुअल में उसने 19.5, 19.7 के आसपास का मेरे को माइलेज दिया था। यानी कि एमआईडी में और एक्चुअल में बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा डिफरेंस नहीं देखने को मिल जाता है। माइलेज एक ऐसा पर्सपेक्टिव है जो कि आपको बहुत कम गाड़ियों में, बहुत कम कंपनीज में देखने को मिलता है। और जब मैंने इसके सेगमेंट में दूसरी गाड़ियों को कंपेयर किया था, चाहे वो आपकी नेक्सॉन एएमटी हो, चाहे वो आपकी एक्सयूवी थ्री डब्ल्यू एएमटी हो, वहां पर आपको ऐसी माइलेज फिगर्स नहीं देखने को मिलती हैं। तो ये जो एक रीजन है इस गाड़ी को सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट बना देता है। और एक खास बात इसकी और ये है कि बेलिनो के ऊपर मैंने इसको लिया तो बेलिनो में यहाँ पर आपको 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलती है, जबकि इसमें 190 mm की आपको देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको 40 किलो का एडिशनल वेट देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर इसका बॉडी स्ट्रक्चर वगैरह बेहतर किया है बेलिनो से। तो 40 किलो का वेट ऐड होने के बाद में भी इसके माइलेज पर कोई इंपैक्ट नहीं आया है और ये अब भी वैसा ही डिलीवर करती है जैस माइलेज जैसा कि आपको बेलिनो में देखने को मिलता है या फिर मारुति की और 1.2 वाले इंजन की गाड़ियों में देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, मुझे इसके ऊपर एक वीडियो शेयर करनी थी आपसे, जिसमें मेरे को आपको बताना था कि इस गाड़ी के साथ में सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है और सबसे बड़ा प्रोमिनेंट रीजन जो इसको मेरा लेने का था और जो किसी का भी बन सकता है या बनना चाहिए। I hope आपको वीडियो देखकर कहीं ना कहीं क्लैरिटी मिली होगी कि इस गाड़ी के माइलेज फिगर्स कितने औसम है। इसके साथ साथ मैंने इसके ऊपर न्यूमरस नंबर ऑफ वीडियोस बनाई है। मेरे चैनल पर maruti fronx करके प्लेलिस्ट में आपको 100 से ज्यादा वीडियोस इसके ऊपर मिल जाएंगी, जिसमें इसके हर तरीके के ड्राइव रिव्यूज, इसके माइलेज वगैरह और सब कुछ मैंने इसके ऊपर बनाया हुआ है। अगर आप इस गाड़ी के लिए इंटरेस्टेड हैं तो जरूर जाकर उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं और अगर आप कंफ्यूज हैं तो आप हमारे कार कंसल्टेंसी नंबर जो कि आपको स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा होगा उस पर हमें रीच आउट कर सकते हैं through WhatsApp, which is a paid service and the charges are bare minimum. Thank you so much for watching this. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।